Okay, hello everyone, welcome back to my channel, and uh, today we will talk about class 7th chapter 9 known as soil. अच्छा, बेसिकली बता दूं, इस CHAPTER में हम सिंपली SOIL के बारे में पढ़ने वाले हैं और SOIL से रिलेटेड कुछ टर्म्स हैं उन्हें भी सीखेंगे और फार्मिंग के अंदर SOIL का क्या इम्पोर्टेंस है वो भी जानेंगे। इवन नेचुरली SOIL जो है हमारे लिए कितनी इम्पोर्टेंट है वो भी हम इसके अंदर जानेंगे। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं SOIL से, the most important natural resource. It's obvious यार, अगर SOIL ही नहीं होगी तो रहेंगे कहाँ पर, right? Where do we have to stand, we don't know, because if there would be no soil, you can think about it. Okay, soil provide anchorage to the plant and supplies water and nutrients. Soil जो है प्लांट्स को एनकरेज करती है खड़े रहने के लिए ड्यू टू देयर रूट्स। जो स्टेम है वो किसके बलबूते खड़ा होता है? SOIL के अंदर उसकी रूट्स रहती हैं और उसी के बेस पे वो काफ़ी लंबे टाइम तक खड़ा रहता है। ओके, और इसी SOIL की वजह से उस प्लांट को वाटर भी मिलता है और न्यूट्रिएंट्स भी मिलती हैं जो उसको चाहिए होती है, राइट। अब essential for agriculture, as I told you, agriculture के लिए SOIL इट्स ऑब्वियस यार बहुत ज़्यादा मेन है। Okay, home for many organisms as I told you again, बहुत सारे नहीं, इवन हर किसी जानवर के लिए, हर जानवर के लिए SOIL जो है वो एज अ होम एक्ट करती है, राइट। अब आपकी NCERT के अंदर एक पैराग्राफ है, उस पैराग्राफ की कुछ लाइंस हम पढ़ेंगे, ठीक है। पॉलीइथेन और प्लास्टिक बैग्स पॉल्यूट SOIL. जो हमारे प्लास्टिक बैग्स होते हैं या फिर कोई भी प्रोडक्ट जो प्लास्टिक से बना है वो पॉलीइथेन से बना होता है, राइट। और ये सारे पॉलीइथेन या फिर प्लास्टिक के प्रोडक्ट SOIL को पॉल्यूट करते हैं और सिंपली मैं आपको बताऊं तो SOIL को डेड कर देते हैं, ठीक है। ऑल्सो किल्स ऑर्गेनिजम्स। अब, अब SOIL के अंदर रहते हैं ऑर्गेनिजम्स और SOIL ही अगर ख़राब हो जाएगी तो ऑर्गेनिजम्स कैसे रहेंगे, एंड इवेंचुअली वो मर जाते हैं। At the end they lead to death. So ban polybags. Okay, waste produced in chemical factories as chemical and pesticides, ये भी SOIL को पॉल्यूट करती हैं। Okay, what waste products and chemical should be treated before released in soil. Soil में डालने से पहले जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट हैं केमिकल फैक्ट्रीज के, उनको ट्रीट करा जाना चाहिए। ओके, एंड पेस्टिसाइड्स का जो यूज़ है वो मिनिमाइज करना चाहिए, क्योंकि पेस्टिसाइड से जो SOIL है वो बंजर हो जाती है, right. Now we will talk about layers of soil. अब कुछ टर्म्स हैं जैसे कि ह्यूमस एंड वेदरिंग, तो इनके बारे में जान लेते हैं। Rotting dead matter in the soil is humus. Simply soil के ऊपर जो बिल्कुल अपर लेयर पे एक काई टाइप का रहता है, फंगस टाइप का। ओके, एल्गी, फंगस, जिसे आप सिंपली कीचड़ भी कह सकते हैं, उसे ह्यूमस कहते हैं। That's all. Okay, and now formation of soil by breaking of rocks by action of wind, water और climate. This phenomena is known as weathering. Again I am telling you, formation of soil, soil का बनना किससे? पत्थर के टूटने से। और पत्थर टूटता कैसे है? या तो हवा की वजह से, या तो वाटर की वजह से, या फिर क्लाइमेट चेंज की वजह से। ओके, और इसी फिनोमेना को हम वेदरिंग कहते हैं। That's clear. Now we will talk about soil profile. Before talking about this soil profile, let's know what is the soil profile. Vertical section through different layer of soil. क्या समझे? SOIL प्रोफाइल सिंपली बताती है वर्टिकल सेक्शन, कहने का मतलब एक, आ, आप एक ग्लास के अंदर डिफरेंट लेयर्स ऑफ SOIL रखिए, लाइक सबसे पहले रॉक एंड then छोटे वाले रॉक एंड then उसके ऊपर मडी क्ले टाइप की जो SOIL आती है उसे रख दीजिए, जैसे आपके NCERT में दिखा भी रखा है। Look at the picture. हाँ, सेम इसी section wise layering of soil को हम SOIL प्रोफाइल कहते हैं। I hope you understood this. Okay, now each layer is different in feel or texture, color, depth and chemical compositions, and these all layers are known as horizon. Okay, soil profile के अंदर आपको जितने भी डिफरेंट लेयर्स दिख रही थी, those all the different layers are known as horizon. I hope you got it. Now uppermost layer horizon is dark as rich in humus and minerals. As I told you before, जो humus है वो upper layer of soil है। कहने का मतलब जो हमारा वर्टिकल सेक्शन था SOIL प्रोफाइल का, उसके ऊपर की सबसे ऊपर वाली जो लेयर है यानी होराइजन, वो ह्यूमस के अंदर रिच होती है। ओके, सो उसका कलर डार्क रहता है। गॉट it? Now कुछ पॉइंट्स हैं। नाउ इसी ह्यूमस एंड डार्क सॉइल्स के कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि मेक SOIL फर्टाइल। सो ये ह्यूमस जो है SOIL को फर्टाइल बनाती है, उपजाऊ बनाती है। उपजाऊ सिंपली जिसमें हम खेती कर सकें, अपने करील्स जो भी कुछ न्यूट्रिएंट्स हम चाहिए वो उगा के हम ले सकें। Okay, now provide nutrients to grow plant. Plants को as I told you as before, the soil जो है वो हमको, I am sorry, plants को नरिशमेंट प्रोवाइड करती है, वाटर प्रोवाइड करती है, एनकरेज करती है टू स्टैंड और टू ग्रो। ओके, तो किसके मदद से? ह्यूमस की मदद से। Got it. Soft porous and retains more water. Soft pore रहते हैं और पानी को ज़्यादा अब्जॉर्ब करती है, retaining of water. And it is called top soil, horizon A. Look at this, horizon A यानी SOIL प्रोफाइल का सबसे ऊपर वाला हिस्सा, जिसे हम होराइजन ए भी कहते हैं और उसे टॉप SOIL भी कहते हैं। सिंपल, टॉप है तो top soil, that's all. Okay, now we will talk about something different.
That is shelter for organisms, worms, rodents, moles and beetles. Root are embedded entirely. Okay, तो ये जो कुछ भी था ये सारा का सारा बी होराइजन में है, यानी सेकेंड लेयर्स के अंदर। जो शेल्टर्स की बात हो रही थी, होम्स की बात हो रही थी ऑर्गेनिजम्स के लिए, वो हमारा सेकेंड लेयर के अंदर रहता है, राइट। और उसमें बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स रह सकते हैं। एग्जाम्पल कुछ मैंने बता दिए थे, वॉर्म्स हैं, रोडेंट हैं, मोल्स हैं और बीटल्स हैं। ओके, और रूट जो है जिसके अंदर एम्बेडेड रहती हैं SOIL के प्रोफाइल के अंदर, वो सेकंड होती है। Okay, that is known, also known as, that's visible now, that is, that is B horizon. Got it. Less amount of humus, humus काफ़ी कम रहती है। मोर मिनरल्स, मिनरल्स बहुत ज़्यादा रहते हैं भाई। जनरली हार्ड, काफ़ी हार्ड भी होती है। ओके, अब मोर कॉम्पैक्ट भी, मोर कॉम्पैक्ट से मतलब है यहाँ पर हवा पानी थोड़ा कम रहेगा। ओके, हवा तो यूजुअली बिल्कुल कम रहेगी, काफ़ी ज़्यादा कम, ठीक है। और ये मिडिल लेयर भी कह जाती है। Got it. Now let's move to next page. Now the last and the third layer, C horizon. Third layer, below this layer is the bedrock. Third layer के नीचे बेडरॉक आ जाता है, that is really hard. Okay, made up of small lumps and rocks. Lumps और रॉक्स के टुकड़ों से जो है सी होराइजन बना होता है। हार्ड है and difficult to dig with spade. Even spade यानी फावड़े के साथ भी इसे खोदने में काफ़ी दिक्कत आती है। Got it. Now हमने SOIL प्रोफाइल कवर कर लिया है। अब हम बात करेंगे SOIL टाइप की। Okay, mixture of rock particles and humus, simply soil है। Living organisms and plant are also important part of soil. जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, जो प्लांट्स हैं, वो भी SOIL के काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट हैं। हाउ, आगे बात करते हैं। ओके, उससे पहले हम कुछ टर्म्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। As sandy soil, soil contains great portion of large particles. Sandy soil के अंदर जो SOIL के पार्टिकल्स हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं और काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में होते हैं। That's simple. Sandy soil के अंदर दो बातें थी, लार्ज पार्टिकल और ज़्यादा पोर्शन, खत्म। अब बात करते हैं क्लेई SOIL की। Got it. Containing relatively higher portion of fine particles. Sandy particles के अंदर ग्रेटर पोर्शन था, ग्रेटर पोर्शन इसके अंदर भी है, बट फाइन पार्टिकल्स का, बट फाइन पार्टिकल्स का <clears throat> even in more quantity. Okay, higher portion and fine particles clay soil के अंदर। फाइन पार्टिकल्स मतलब छोटे पार्टिकल। Got it.
Now we will talk about loamy, that is also soil, type of soil. When amount of large and fine particle is same, कहने का मतलब 50% तो आपके फाइन पार्टिकल हैं एंड अगेन 50% आपके लार्ज पार्टिकल हैं। So that type of soil is known as loamy. हम इसकी एक डेफिनेशन भी बना सकते हैं that <clears throat> same amount of large and fine particles contribute to become loamy soil type. Got it? Now sand, large space in between, well aerated and light. Sorry, जो सैंड है अच्छी खासी एरिएटेड होती है, कहने का मतलब इसके बीच में एयर गैप्स काफ़ी होते हैं, हल्की होती है और लार्ज स्पेस रहता है इनके बीच, बीच के बीच में, मतलब इनके पार्टिकल्स के बीच के अंदर, I am sorry, इनके पार्टिकल्स के बीच में काफ़ी ज़्यादा स्पेस रहता है, तभी तो एयर एरेटेड है ये। ओके, now अब हम बात करेंगे क्ले की। स्मॉल पार्टिकल्स हैं, टाइटली पैक होता है, लेस एयर होती है, हवा इसके अंदर कम है, क्यों? क्योंकि टाइटली पैक है, स्मॉल पार्टिकल भी हैं तभी ये टाइटली पैक हो सकता है। ओके, अब लीव्स लिटिल स्पेस, काफ़ी कम स्पेस रहता है, रिजर्व्स वाटर, पानी ज़्यादा रिजर्व करता है और थोड़ी हैवी होती है। अब मैं आपको समझाऊँ ये स्मॉल पार्टिकल और लार्ज पार्टिकल के अंदर पैक टाइटली क्यों है, लार्ज वाले के अंदर और पैक टाइटली क्यों नहीं है। <clears throat> तो सिंपली एक बॉटल के अंदर या फिर एक ग्लास के अंदर बड़े मार्बल्स जो आते हैं, मार्बल कंचे जिसे हम कहते हैं, बड़े वाले डालिएगा एंड then छोटे वाले डालिएगा। You will get to know about this कि मैं क्या कहना चाहता हूँ यहाँ पे पैकलेटाइट और not पैकलेटाइट। Got it. अब हम बात करेंगे लोमी SOIL की। गॉट it. लाइट रहती है, हुमस भी होती है इसके अंदर, लेस वाटर होता है, पानी कम रहता है, ठीक है। Best top soil for plants, mixture of sand and clay. Loamy soil जो है बेस्ट टॉप सॉइल्स के अंदर से आती है, ओके, क्योंकि इसे मिक्सचर ऑफ सैंड और क्ले का मिक्सचर कहा जाता है। One more definition, one more definition for the loamy soils. अब बात करते हैं सिल्ट की, one more type of soil, okay. Particle size sand clay between, deposition in rivers beds. तो सिंपली जो सिल्ट है इसके अंदर सैंड पार्टिकल का जो साइज है और क्ले पार्टिकल का जो साइज है, कहने का मतलब अगर सैंड पार्टिकल का साइज, सैंड पार्टिकल का साइज इतना है और क्ले पार्टिकल का साइज इतना है, तो सिल्ट पार्टिकल के SOIL का साइज लगभग इतना होगा। कहने का मतलब मिडल का size, middle size, okay, middle size, that's large and that's small, but that is middle, medium.
Okay, आ, तो silt particle, sorry, silt type of soil के पार्टिकल का साइज कैसा है? Medium. Got it. Now the main topic as I can tell you, क्योंकि यहाँ से आपको न्यूमेरिक्स भी कर सकते हैं, राइट right? इसे कहते हैं percolation rate of water in soil. मैं सिंपली आपको समझा दूं पर्कुलेशन रेट का मतलब क्या होता है। सिंपली अगर हम SOIL के अंदर पानी डालते हैं या फिर ऊपर पानी डालते हैं तो पर मिनट कितना एमएल पानी, पानी SOIL अब्जॉर्ब करती है। That is simple percolation rate, that is simple percolation rate. इसका formula amount of water in millilitre, again amount of water, कितना पानी मिलीलीटर के अंदर हम इसे नापेंगे। ओके, पर मिनट के अंदर कितना जाता है in minute percolate, percolate simply absorb करती है जो जमीन पानी, ओके, वो पर मिनट कितनी अंदर जाती है, that is simply known as percolation rate of water in soil. That's all. अब इसी को अच्छे से समझाने के लिए एक क्वेश्चन है that's based on your NCERT again, that is 200 ml of water percolate in 20 minutes. मतलब 200 ml जो वाटर है वो 20 मिनट्स के अंदर पूरा का पूरा परकोलेट कर जाता है। कहने का मतलब SOIL के थ्रू अब्जॉर्ब कर लिया जाता है। ओके, तो इसको न्यूमेरिक में कैसे कन्वर्ट करेंगे? परकोलेट रेट, रेट जो था वो ml में है, ओके, वाटर का रेट जो है ml में, और ml कहाँ था? अमाउंट ऑफ वाटर न्यूमिनेटर में। तो सिंपल हम 200 को न्यूमिनेटर में लिख देंगे। ओके, और वहीं जो मिनट है यानी टाइम की यूनिट जो है वो थी डिनोमिनेटर में, तो हम 20 मिनट्स को सिंपली डिनोमिनेटर में रख देंगे। As the percolate in 20 minute, okay, and amount of water was 200 ml, so eventually इस 0 से 0 कट के टू टेन, टू टाइम्स ऑफ 10 आता है। हमारा पर्कुलेशन रेट जो है 10 मिलीलीटर पर मिनट आता है। Got it? Now अब जो मैंने डेफिनेशन बताई थी वो मैंने लिख भी रखी है, that it is simply rate of soil absorption of water per minute by soil. अच्छा गाइस, एक चीज़ पूछनी थी आपको, अगर आपको मैथ का भी कंटेंट चाहिए then I will provide that. Okay, so जिसको भी मैथ्स का भी कंटेंट चाहिए so please note it down in the comment box. Thank you so much. Now at the end At the end, moisture, ये थोड़ा ध्यान से सुनना, moisture in soil can be detect by shimmering of air during hot summery days. And what is this shimmering? Guys, do you know what is this shimmering? Example देता हूँ, look at the picture. हाँ, तो ये जो लाइट्स के तरफ during summer, during summer days in heavy traffics और any other type of, in any other conditions near the light आप जो देखते हैं, लाइक ऐसा लगता है कि वो चीज़ हिल रही है। लाइक मैंने हल्का सा डायग्राम्स के थ्रू भी शो करना चाहा है यहाँ पे इसके अंदर, तो वो जो हिलता हुआ दिखता है ना, हवा के अंदर एक मूवमेंट दिखती है, that is called shimmering. और सिंपली इसका ये कह रहा है कि जो SOIL के अंदर मॉइस्ट यानी वाटर जो रहता है समर के दिनों में, समर के दिनों में in the form of vapour वो बाहर आता है। ओके राइट, गर्मी पड़ती है और टेम्परेचर बढ़ेगा तो पानी भाप बन जाएगा। अब भाप बन के जब वो रोड्स पे आता है या एनवायरनमेंट में फैलता है तो लाइट के थ्रू अगर आप उन्हें देखो तो वो शिमरिंग करके दिखेगा, शिमर करता हुआ दिखेगा। ऐसा शिमरिंग क्यों होती है? क्योंकि इन प्रीवियस चैप्टर्स मैंने आपको बताया था, अगर एयर हॉट है, एयर हॉट है तो वो ऊपर की तरफ जाएगी, एयर हॉट है तो वो ऊपर की तरफ जाएगी। ओके, और ऊपर पहले से ही हवा है तो नीचे वाली हवा ऊपर वाली को ऐसे ये इस कुछ इस वेवी फॉर्म में रिफ्लेक्ट करती है, तो ऐसा लगता है कि उस पर्टिकुलर एरिया का पोर्शन मूव कर रहा है। That's simply known as shimmering. Okay, let's begin again. Now at the end we are going to talk about soils and crops, the main topic, and, uh, that is also important to our health as well. So we will take care about these things and get some knowledge that what we should do or what we should not. Okay, now look at the box. ये बॉक्स हमें बताता है important climate factor affect soils profile, important climate factor affect soil profile and brings change in structure. Simply जो क्लाइमेट के फैक्टर्स हैं वो अफेक्ट करते हैं SOIL प्रोफाइल को और चेंज को लाते हैं, चेंज लाते हैं। ओके, और वो इंपॉर्टेंट क्लाइमेट फैक्टर कौन से हैं? ये पांच, light, humidity, temperature, wind and rainfall. इन पांचों के पांच की वजह से SOIL के टेक्सचर्स के अंदर, SOIL प्रोफाइल के अंदर चेंज आते हैं। And according to those change we can say कि और we can predict कि इस ज़मीन में कौन सी तरह की फसल होगी, होगी भी या नहीं।
Got it? Now we will talk about this in detail. Climate factor components of soil determine the type of vegetation and crop for growing. Simply जो क्लाइमेट के कंपोनेंट्स हैं, as I told you, light, humidity, temperature, wind and rainfall, ये डिटरमाइन करते हैं कि SOIL के अंदर किस टाइप की वेजिटेशन होगी। As I told you which type of vegetation जो होगी फॉर क्रॉप ग्रोइंग, फसल को उगाने के लिए किस तरह की वेजिटेशन होगी, वो ये वो इन क्लाइमेट फैक्टर्स या फिर कंपोनेंट पे ही डिपेंड करता है। Got it? Now clay and loamy soil are both suitable for cereals growth. Cereals यानी अनाज के लिए जो सबसे बढ़िया बेहतरीन जो मिट्टी होती है, या तो वो क्लेई हो या तो वो लोमी हो। ओके, अब वो ये दोनों ही क्यों, आपको मैंने इन सब के पीछे से वजह बताई थी क्यों, क्योंकि ये वाटर अब्जॉर्ब भी करते हैं, इनके बीच में एयर गैप कम भी होता है ज़्यादा भी होता है, तो मॉइस्चर भी मिलेगी, न्यूट्रिशंस भी मिलेगा, मिनरल्स भी मिलेंगे, एयर भी मिलेगी, वाटर भी मिलेगा, जो कि एक प्लांट को ग्रो करने के लिए सुटेबल है। That's all. Now such a soil are good in retaining of H two O. Guys H two O क्या होता है आप लोग बताएंगे, ओके। और इसका मतलब है सच टाइप ऑफ सॉइल्स, कहने का मतलब क्लेई एंड लोमी सॉइल्स जो होती हैं वो वाटर रिटेन करने में काफ़ी बढ़िया होती हैं, उत्तम होती हैं। Okay, for paddy, soil rich in clay and organic matter and having good retaining capacity to water और आइडल। पैडी के लिए SOIL जो रिच हो क्ले के अंदर, ऑर्गेनिक मैटर के अंदर और गुड रिटेनिंग वाटर कैपेसिटी हो, यानी परकुलेटिंग रेट उसका जो हो अच्छा हो, वो पैडी की फसल के लिए बढ़िया रहता है। नाउ लेंटाइल, मसूर और अदर पल्सेस, इनके लिए जो लोमी SOIL है वो काफ़ी बढ़िया रहती है। ओके, क्यों? क्योंकि लोमी सॉइल्स वाटर को ईजिली ड्रेन कर देती हैं। That's all. Now for all of you guys there is a question that which is suitable for rice cropping, higher percolating rate of, uh, soil या फिर lower percolating rate of soil. That's a question and all of you guys have to answer that in the comment box. Okay, now next, for cotton sandy and loamy uh, soil is good. क्यों? क्योंकि retain water, plenty of air, more suitable. भाई सुटेबल भी है, प्लेंटी ऑफ एयर भी है, अच्छी खासी हवा भी रहती है उसके अंदर और वाटर भी रिटेन कर लेती है। That's all. Wheat के लिए फाइन क्ले SOIL, जो क्ले SOIL रहती है फाइन, क्योंकि I am sorry fine particle रहता है क्ले SOIL के लिए, तो वो वीट के लिए सुटेबल है। रिच इन ह्यूमस, ह्यूमस भी काफ़ी सही रहती है भाई, और वेरी फर्टाइल, फर्टाइल भी बहुत अच्छी रहती है। फर्टाइल क्यों? क्योंकि ह्यूमस है। ओके, अच्छा CHAPTER तो पूरा हो गया, बट यहाँ पे thank you भी लिख दिया मैंने, बट एक टॉपिक छोड़ गया था, तो now we will cover here as well. Soil erosion.
What is soil erosion? Simply due to any natural phenomena, removal of land from surface is known as soil erosion. Removal of land से कहने का मतलब जो मिट्टी का हटना है, आपने देखा भी होगा, सुना भी होगा, मिट्टी खसक जाना या फिर ज़मीन का बीच में से दरार आ जाना, ज़मीन के बीच में दरार आ जाना, रोड्स का। अब ये कब कब होता है, या तो अर्थक्वेक आए तब भी हो जाता है, या फिर लैंडस्लाइड हो जाता है तब भी, तो due to any natural phenomena. और भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि हम डिफॉरेस्टेशन करते हैं तो उससे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, जो पार्टिकल ऑफ SOIL हैं वो काफ़ी लूज़ हो जाते हैं, इसलिए वो अपने आप खिसक जाते हैं, जिसे लैंडस्लाइड भी हम कहते हैं। लैंडस्लाइड का मेन रीज़न ही डिफॉरेस्टेशन है, जैसे कि मैंने लिखा भी है, deforestation is main reason. How? In absence of plants, usually absence of plant, plant नहीं होंगे तो उनकी रूट्स नहीं होंगी, और रूट्स ही वो चीज़ हैं जो SOIL के पार्टिकल्स को पकड़ के रखती हैं, जड़ के, जड़ से मतलब ज़रूर पकड़ के रखती हैं, मतलब मजबूती से पकड़ के रखती हैं। अब रूट्स ही नहीं होंगी क्योंकि प्लांट्स नहीं है, रूट्स ही नहीं होंगी तो SOIL को पकड़ेगा कौन? अब SOIL को टाइटली पकड़ तो रखा नहीं है, तो कुछ भी अगर ऐसे फिनोमिना होते हैं एज I told you, तो SOIL उस जगह से हट जाती है। सिंपल यार, आप मट्टी को फेंक कर देखें, आपको अपने आप पता लग जाएगा। एक मट्टी का टीला बनाए एंड वहां पर जाके साइड में से कूदने लगे, वो अपने आप नीचे गिर जाएगा गाइस। क्यों? क्योंकि वहां पे आपको, आपने मट्टी को मजबूत करने के लिए कुछ नहीं करा। लेकिन वहीं आप वो चीज़ सीमेंट से बनाएं, क्योंकि सीमेंट मजबूत है, तो आप कूदें, कुछ भी करें, उसके ऊपर चढ़ जाएं तो वो नहीं टूटेगा सिंपली। तो कह सकते हैं कि जो वाटर प्लांट्स की रूट्स हैं, इवन काफ़ी सारे प्लांट्स भी वो सॉइल्स के लिए एज अ सीमेंट काम करते हैं, क्योंकि वो उसको टाइटली पकड़ के रखते हैं। सो गाइज, प्लांट को ना काटें। इवन आप अगर कहीं देखते हैं कि कोई इंसान प्लांट को हार्म कर रहा है, so go and stop him. और डिफॉरेस्टेशन के टॉपिक पे आप अपनी नॉलेज गेन करें and get more information about it. Okay, simply soil become loose which leads to erosion of soil. That's all. And again thank you so much guys for watching up my video. That's all for today. We will move and see you later guys. Thank you. Bye.